नमस्कार सातियों तो मौझूद हुए हैं आपके सामने हिमाचल प्रदेश की बड़ी ताज़ा खबर के साथ तो हिमाचल प्रदेश में नई बिमारी ने दस्तक दे दी है जिसके चलते ये बिमारी छोटे बच्चों के लिए मुसीबत बन गई है तो क्या ये तमाम खबर रहेगे आपके समाच जरूर साज़ा करेंगे तो आगे बढ़ने से पहले हिमाचल प्रदेश की ताज़ा खबर को पाने के लिए चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले संकरमित बच्चों को दवाई देकर परिवार से 10 दिन के लिए आलः किया जा रहा है इन बच्चों को हॉम आईसोलेट किया गया है स्वास्ते विभाग दोनों इलाखों को फ्लैगर्ड एरिया गोशित कर दिया है और संकर्मित बच्चों की पहचान के लिए विभागिये टीम में घरगर जाकर निरेक्षन कर रही है वह उनके उपचार को लेकर विवस्ता भी की जा रही है यह संकर्मन गुजर समुदाय के बच्चों में अधिक पाया गया है इसका कारण बच्चों का समय पर टिका कर नहीं होना भी माना जा रहा है यह संकर्मन बाहर से चंबा तो नहीं पहुंचा इसको लेकर भी परताल की जा रही है इसके लिए विभागिये टीम में संकर्मित बच्चों के यात्रा इतिहास का पता लगा रही है संकर्मित मीला एक बच्चा बढ़ी के नालगर से चमबा पहुंचा है स्वास्ते बिभाग ने बढ़ी में भी इसकी सूचना बिभाग्ये टीम को देदी है इसके बाद वहां पर भी स्वास्ते बिभाग ने जानचुर कर दी है दूसरी और चमबा में इस संक्रमन का पता तब चला जब मेडिकल कोलेज में इस रोक से संभावित लक्षणों वाले चार बच्चों को अपचार के लिए भरती करवाया गया बच्चों में खसरा रोका पता लगाने के लिए बिभाग ने सैंपल लेकर धर्मशाला भेजे बता दें की प्रियोक्षारा में खसरे की पूष्टी हुई जिसके बाद विभाग ने इसकी सूचना राजे सरकार को दी सरकार ने समबंदित क्षेतरों को फ्लैगर एरिया बनाने के निरदेश दिये इसके चलते विभागे टीमे रोजाना, सिला घराट, जडेरा और साहो में जाकर संक्रमन का पता लगा रही है यह अभ्यान 28 दिन चलेगा तो कुल मिलाकर यही है बड़ी खास कबर की हिमाचल प्रदेश की चमबा जिले में खसरा फैल गे है जिसके चलते सिला घराट, जडेरा में 20 बच्चे इसकी चपेट में आए हैं तो अभी के लिए यही है बड़ी खास कबर तो प्रदेश की ताजा खबरों को पाने के लिए चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद